हेलो एवरीवन, सो हम <clears throat> डिस्कस कर रहे थे NITROGEN FIXATION. लास्ट सेशन तक हमने ये देखा था कि नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म कैसे होता है, किस तरीके से नेचर के अंदर प्लांट्स के लिए नाइट्रेट अवेलेबल होती है, फिर प्लांट्स उस नाइट्रेट को अपटेक करते हैं और अपटेक करने के बाद में उस नाइट्रेट को रिड्यूस करते हैं नाइट्राइट में, फिर अमोनियम आयन के अंदर, और उस अमोनियम आयन से अमीनो एसिड बनाते हैं। इतनी बातें हमने लास्ट लेक्चर के अंदर कर ली थी। आज हम प्रॉपरली डिस्कस करने वाले हैं NITROGEN FIXATION. तो NITROGEN FIXATION में आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे नाइट्रोजन फिक्स होती है, nitrogenase enzyme काम करता है, किस तरीके से लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो है वो फ्रीली रह करके या फिर सिम्बायोटिक तरीके से नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। तो चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि NITROGEN FIXATION हम किसे कहें, आखिर कौन सी प्रोसेस है जिसको प्रॉपरली NITROGEN FIXATION बोलना चाहिए। तो NITROGEN FIXATION की जो प्रोसेस है वो एक्चुअली ये है, जब नाइट्रोजन गैस, ये जो एयर में नाइट्रोजन गैस होती है, ये नाइट्रोजन गैस यदि अमोनिया के अंदर कन्वर्ट हो जाए, अमोनिया गैस में, तो हम इसे कहते हैं NITROGEN FIXATION. ये जो रिएक्शन लिखी है इस रिएक्शन को बोलेंगे NITROGEN FIXATION. अब इस रिएक्शन को करने के कितने तरीके हैं नेचर में, वो बात कर लेते हैं अपन। तो सबसे पहले आप इसकी डेफिनेशन लिखिए। लिखिए conversion of atmospheric nitrogen, conversion of atmospheric nitrogen into ammonia gas is known as NITROGEN FIXATION, is known as NITROGEN FIXATION. अब यहां पे आपके सामने ये जो अमोनिया गैस बनी है इसको बोलते हैं first stable product of NITROGEN FIXATION. ये है first stable product of NITROGEN FIXATION, इसको बोलेंगे first stable product of NITROGEN FIXATION. तो अब हम बात करते हैं NITROGEN FIXATION के टाइप्स की। यदि हम ब्रॉडली NITROGEN FIXATION की बात करें तो NITROGEN FIXATION को ब्रॉडली दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। पहला तरीका होता है नॉन biological, नॉन biological, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि जब नाइट्रोजन से अमोनिया गैस कन्वर्जन में कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म शामिल नहीं है, जब किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी के बाहर अगर नाइट्रोजन फिक्स होती है तो उसे कहते हैं नॉन बायोलॉजिकल। जब भी कोई रिएक्शन, कोई फिनोमिनन लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी के बाहर होता है तो उसके लिए एक और टर्म इस्तेमाल होता है फिजिकल, उसे कहते हैं फिजिकल। इसका उल्टा समझिए, जब कोई रिएक्शन बॉडी के अंदर होती है उसे कहेंगे बायोलॉजिकल, यानी कि लिविंग ऑर्गेनिज्म इसमें शामिल है। जब कोई फिनोमिनन, कोई रिएक्शन बॉडी के अंदर होती है उसे कहते हैं फिजियोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल समझ में आया बात? फिजिकल एंड फिजियोलॉजिकल के अंदर जो बेसिक डिफरेंस है वो यही है कि outside the body, inside the body. Physical का मतलब होता है आउटसाइड द बॉडी, चाहे वो सॉइल के अंदर हो, चाहे वो एयर में हो, चाहे वो टेस्ट ट्यूब में हो, बॉडी के बाहर, उसे कहते हैं फिजिकल। और यदि बॉडी के अंदर प्रोसेस होती है, इनसाइड द बॉडी, तो हम उसे कहते हैं फिजियोलॉजिकल। अब आउटसाइड द बॉडी यानी नॉन बायोलॉजिकल कितने तरीके हैं जिससे नाइट्रोजन फिक्स हो सकती है? जैसे एक तरीका होता है लाइटनिंग का, जब आकाश में बिजलियां चमकती हैं, जब आकाश में बिजलियां चमकती हैं तो उन बिजलियों के कारण नाइट्रोजन फिक्स हो जाती है एयर में। बट ऐसी नाइट्रोजन फिक्स बहुत कम होती है, आठ परसेंट नाइट्रोजन फिक्स। इससे प्लांट्स का काम नहीं चलेगा। दूसरा एक और तरीका है, कभी-कभी बहुत ज्यादा धूप पड़ रही हो, बहुत ज्यादा लाइट इंटेंसिटी हो, एनवायरमेंट के एयर के अंदर बहुत ज्यादा केमिकल्स हो, in that case photochemical reactions चल सकती है। फोटोकेमिकल रिएक्शंस, फोटोकेमिकल रिएक्शंस का मतलब हो गया लाइट की वजह से केमिकल रिएक्शंस, उसके अंदर टू परसेंट नाइट्रोजन फिक्स होती है, तो कोई बहुत बड़ी ये नहीं है। फिर बात करते हैं अपन बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में।
Biological nitrogen fixation के अंदर लिविंग ऑर्गेनिज्म माइक्रोब्स जो होते हैं वो फ्री लिविंग तरीके से नाइट्रोजन को फिक्स कर सकते हैं। सॉइल के अंदर प्रेजेंट है माइक्रोब्स और सॉइल के अंदर वो नाइट्रोजन को फिक्स कर रहे हैं, पर इस तरीके से बहुत कम नाइट्रोजन फिक्स होती है, लीस्ट। प्लांट्स के लिए जो मेन नाइट्रोजन का सोर्स रहेगा NITROGEN FIXATION प्रोसेस में, वो रहेगा symbiotic nitrogen fixation. Symbiotic nitrogen fixation alone stands for 90% of the total nitrogen fixation. इतना नाइट्रोजन फिक्स होता है सिम्बायोटिक तरीके से। तो ये हुआ हमारे पास में non biological and biological nitrogen fixation के बारे में। तो यहां से मुझे एक चीज तो क्लियरली समझ में आ गई, और वो यह है कि सबसे ज्यादा एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन सिम्बायोटिक रूप से फिक्स होती है, और यही बात सही भी है। तो एक लाइन लिखिए इस बात पे, लिखिए biological nitrogen fixation represents, biological nitrogen fixation represents the largest outflux, the largest outflux of nitrogen from the atmospheric reservoir, from the atmospheric reservoir. Atmosphere के अंदर जो एयर है उस एयर का लार्जेस्ट अमाउंट नाइट्रोजन का ये Biological nitrogen fixation हटा लेती है। चलिए आगे मैं आपको एक और चीज बताता हूं। जैसे हमने नाइट्रेट रिडक्शन पढ़ा था ना, अगर आपको याद हो तो, एक नाइट्रेट नाइट्राइट में कन्वर्ट होती है, एक नाइट्राइट अमोनियम आयन में कन्वर्ट होती है। यहां दो इलेक्ट्रॉन्स लग रहे थे, यहां छह इलेक्ट्रॉन्स लग रहे थे। और मैंने आपको बताया था लास्ट लेक्चर के अंदर कि ये जो एट इलेक्ट्रॉन्स हैं ये लगभग इक्विवेलेंट है four N A D P H या एन ए डी एच के, और ये फोर एन ए डी एच या एन ए डी पी एच लगभग इक्विवेलेंट है एट ए टी पी के। मेरी बात को ध्यान से समझना। नाइट्रेट एसिमिलेशन के अंदर नाइट्रेट से अमोनिया, अमोनियम बनने तक आठ इलेक्ट्रॉन यानी टोटल 12 एटीपी इक्विवेलेंट एनर्जी लगती है। नाउ यदि मैं NITROGEN FIXATION की बात करूं इस प्रोसेस की, जिसमें नाइट्रोजन गैस अमोनिया गैस में कन्वर्ट होती है। That is the real biological और, uh, नॉन biological nitrogen fixation. इसमें टोटल आपको आठ तो इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे, एट इलेक्ट्रॉन्स का यहां पर खर्चा लगता है, और एट इलेक्ट्रॉन के साथ साथ सीधे सीधे सोलह एटीपी, सिक्सटीन एटीपी का खर्चा लगता है। इसका मतलब यह हुआ कि यदि मैं आठ इलेक्ट्रॉन्स को इक्विवेलेंट मान लूं ट्वेल्व एटीपी के, और सिक्सटीन एटीपी तो डायरेक्टली लगी रही है, तो आप ये सोचो कि एक NITROGEN FIXATION के लिए ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट एटीपी के बराबर एनर्जी लगेगी। So nitrogen fixation is an energetically very expensive process, बहुत ज्यादा एनर्जी लगती है। जो मैंने यहां लिखा है वो आपको मैं समझा दूंगा आज के सेशन में, तो आपको समझ में आएगा। इसी तरीके से यदि हम सल्फेट का फिक्सेशन देखें, सल्फेट फिक्सेशन, और ध्यान रखना कि सल्फेट का फिक्सेशन होता है तो सिस्टीन अमाइनो एसिड बनता है। ये सल्फेट का फिक्सेशन फोर्टीन एटीपी कंज्यूम करता है, यानी सल्फेट फिक्सेशन भी थोड़ा एनर्जेटिकली एक्सपेंसिव प्रोसेस होता है। सो, ये आपके सामने थोड़ा सा एनर्जी रिलेटेड मैंने इन जनरल बातें करी हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Biological nitrogen fixation पर। तो आप हेडिंग डाल सकते हैं biological nitrogen fixation. Biological nitrogen fixation में हमें ये मान के चलना है कि जो रिएक्शन चल रही है वो रिएक्शन लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर चल रही है, पर अब उसके कुछ कंडीशंस हैं। बहुत बढ़िया बढ़िया। यहां के आगे मैं जो भी पॉइंट बोलने वाला हूं, मान के चलिए कि हर एक पॉइंट एक क्वेश्चन बनने लायक है, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन है। Biological nitrogen fixation किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में चलने वाली प्रोसेस को बोलते हैं। अब वो कौन लिविंग ऑर्गेनिज्म है, कैसे चलेगा, वो बात करते हैं। एक लाइन लिखें आप, लिखिए, in biological nitrogen fixation the atmospheric nitrogen gas is fixed inside the body of living organism, inside the body of living organism. अब मैं आपको एक चीज समझाता हूं। Biological nitrogen fixation के अंदर एक एंजाइम लगेगा जिसका नाम है नाइट्रोजिनेज। क्योंकि देखो कोई भी रिएक्शन यदि बॉडी के अंदर चलेगी तो उसके लिए एंजाइम्स तो लगेंगे। हाँ, बॉडी के बाहर अगर कोई रिएक्शन चल रही है, फिजिकल है, नॉन बायोलॉजिकल है, तो उसमें एंजाइम की जरूरत नहीं है। आकाश में बिजलियां चमकती हैं तो जो लाइटनिंग में एनर्जी है उस एनर्जी से नाइट्रोजन फिक्स होती है, लेकिन बॉडी के अंदर उतनी एनर्जी तो नहीं दे सकते, तो एंजाइम्स ये रिएक्शंस कैरी आउट करते हैं। यहां पर जो एक इंपॉर्टेंट एंजाइम है that is nitrogenase enzyme, and this nitrogenase enzyme, ये एंजाइम क्या करता है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जिसका ट्रिपल बॉन्ड बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, उस ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ता है और इसे अमोनिया में कन्वर्ट करता है। It means for the biological nitrogen fixation, we need an enzyme which is known as nitrogenase enzyme. तो एक लाइन लिखिए, biological nitrogen fixation requires, biological nitrogen fixation requires an enzyme, an enzyme known as nitrogenase, which can break, which can break triple bond present in the nitrogen gas, which can break triple bond present in the nitrogen gas. Nitrogen gas के अंदर प्रेजेंट जो ट्रिपल बॉन्ड है उसको तोड़ेगा। अब इस nitrogenase enzyme की कुछ खास बातें सुने। ये जो nitrogenase enzyme है वो किसी भी यूकैरियोटिक प्लांट के अंदर नहीं होता। Nitrogenase enzyme is absent in all the eukaryotic plants. यानी आप मान के चलो एल्गी, मैं ग्रीन एल्गी की बात कर रहा हूं, एल्गी के बाद में ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स के बाद में टेरिडोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स के बाद में जिम्नोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म के बाद में एंजियोस्पर्म, यहां से लेके यहां तक किसी भी प्लांट के पास nitrogenase enzyme नहीं है। ये तो बहुत बड़ी बात है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो nitrogenase enzyme है it is present in prokaryotes only. Prokaryotes जिसमें बैक्टीरिया भी आएंगे, साइनोबैक्टीरिया भी आएंगे, bacteria and blue green algae दोनों आ जाएंगे, उनके पास nitrogenase enzyme प्रेजेंट होता है। सो, ये तो अपने को एक चीज समझनी है। लिखें आप, nitrogenase is not present in any eukaryotic green plant. Nitrogenase is not present in any eukaryotic green plant, and also it is present only in prokaryotes. अभी मैं आपको एक और चीज बताता हूं। ये जो nitrogenase enzyme है, it is very sensitive to molecular oxygen. Molecular oxygen को लेकर के बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, यानी कि जैसे ही मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन इसके पास आएगी, मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन मिलते ही ये इनहिबिट हो जाएगा, और इनहिबिट भी परमानेंटली हो जाता है, मतलब इरिवर्सिबल इनहिबिशन होता है इस एंजाइम का। लिखें आप, nitrogenase is very sensitive to molecular oxygen and it gets irreversibly inactivated by oxygen. Irreversibly inactivated by oxygen. Next point. So the all those prokaryotes, so the all those prokaryotes which have to fix nitrogen either should be anaerobic or should be able to maintain anaerobic conditions. या तो वो खुद ही एनारोबिक होने चाहिए या उनमें एनारोबिक कंडीशन मेंटेन करने की कैपेसिटी होनी चाहिए। तो जो भी प्रोकैरियोट नाइट्रोजन फिक्स करना चाहता है उसके आसपास एनएरोबिक कंडीशन होनी ही होनी चाहिए। ये बात हो गई हमारे पास में नाइट्रोजन के बारे में। अब जैसे मैं आपको एक बात बताऊं कि जो ऑर्गेनिजम्स हाई एल्टीट्यूड पे रहते हैं, स्पेशलाइज्ड टू हाई एल्टीट्यूड, Specialized to high altitude, ऊपर पहाड़ों के ऊपर रहते हैं, तो वहां पर ऑक्सीजन ऑलरेडी बहुत कम होती है। ऑक्सीजन कम होने के कारण वहां पर एनएरोबिक कंडीशंस बन जाती है। दूसरे वो ऑर्गेनिजम्स जो मेरीन वाटर के अंदर मेराइन फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, मेराइन प्लैंक्टन्स हैं, लाइक साइनोबैक्टीरिया, ये अपनी बॉडी के अंदर एनएरोबिक कंडीशन मेंटेन कर सकते हैं। बात करेंगे बाद में कैसे करेंगे। इनके अलावा जो एसिडोफिलिक ऑर्गेनिजम्स हैं, एसिडोफिल्स, बैक्टीरिया ही होते हैं ये, ये भी अपनी बॉडी में एनएरोबिक कंडीशन मेंटेन कर सकते हैं। तो यहां पर बात हो गई। अब एक और मैं चीज बताता हूं आपको, एक टर्म है डाइएजोट्रॉफ। डाइएजोट्रॉफ वे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो नाइट्रोजन को फिक्स कर सकते हैं उन्हें कहते हैं डाइएजोट्रॉफ। दोज लिविंग ऑर्गेनिजम्स, लिख लीजिए आप, those living organisms which can fix nitrogen are known as, are known as diazotrophs. Diazotrophs. अब ये जो डाइएजोट्रॉफ्स है वो दो टाइप के होते हैं। एक तो होते हैं फ्री लिविंग, जो नेचर में अपने आप बैठे बैठे नाइट्रोजन को फिक्स करेंगे, these are known as free living. तो ये तो फ्री लिविंग हो गए। देन उसके बाद दूसरे वो वाले लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो कि सिम्बायोसिस कर सकते हैं। अभी अपन इनके एग्जाम्पल्स लिखेंगे और ये एग्जाम्पल्स देखो एग्जाम में आते हैं, तो आप इन सारे एग्जाम, एग्जाम्पल्स को सीरियसली याद करना, छोड़ना नहीं है। अब जो फ्री लिविंग होते हैं उनके अंदर एक कैटेगरी होती है एरोबिक की। ये खुद शुरुआत में एरोबिक होते हैं लेकिन बाद में ये एनएरोबिक कंडीशन मेंटेन कर लेते हैं। जैसे इसके अंदर एक एग्जांपल है एजोस्पाइरिलम, एक एग्जांपल है एजेटोबैक्टर, एक एग्जांपल है बेजरिंकिया।
एक एग्जाम्पल है ड्रेक्सिया। इनमें से जो एजोटोबैक्टर है वो एल्कलीन सॉइल के अंदर रहता है, बेजरिंकिया है वो एसिडिक सॉइल के अंदर रहता है, एसिड सॉइल, ये एल्कलीन सॉइल। ड्रेक्सिया है वो एल्कलीन सॉइल के अंदर रहता है। तो ऐसा एक एग्जाम में क्वेश्चन आ रखा है, सो आप उस पर फोकस करें। ये हुए एरोबिक। अब बात करते हैं फैकल्टेटिव एनारोबिक। मैं डिफरेंस बताऊंगा दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है। एरोबिक का मतलब होता है वे ऑर्गेनिजम्स यानी वे माइक्रोब्स जिनकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी सारी की सारी एरोबिक कंडीशन में ही होती है, उनमें खाली NITROGEN FIXATION के समय एनारोबिक कंडीशन आती है, बाकी वो सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी अपनी जैसे ग्लाइकोलाइसिस हो गई वो सब अपनी एरोबिक कंडीशन में करते हैं। फैकल्टेटिव एनारोबिक का मतलब हो गया जो अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी भी कभी-कभी एनारोबिक कंडीशन में कर लेते हैं। NITROGEN FIXATION तो एनारोबिक कंडीशन में ही करेंगे, पर कभी-कभी अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी भी एनारोबिक कंडीशन में कर लेते हैं, उन्हें फैकल्टेटिव एनारोब कहते हैं। For example Bacillus, for example Klebsiella. Bacillus and Klebsiella ये फैकल्टेटिव एनारोब है। नेक्स्ट पॉइंट, अब हम बात करते हैं प्रॉपर एनारोब की। एनारोब्स के अंदर दो कैटेगरी बांटी हुई है, वो जो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, they can carry out photosynthesis. Example लिखिए रोडोस्यूडोमोनास, एग्जाम्पल लिखिए रोडोस्पाइरिलम, एग्जाम्पल लिखिए क्रोमेटियम, एग्जाम्पल लिखिए क्लोरेबियम। ये सारे के सारे एनारोब हैं, प्लस ये फोटोसिंथेसिस करते हैं। इनमें से आपको रोडोस्पाइरिलम का नाम तो याद रखना ही रखना चाहिए, क्योंकि Rhodospirillum was the bacteria in which cyclic reaction was discovered for the very first time. Photosynthesis की साइक्लिक रिएक्शन है वो इसी रोडोस्पाइरिलम के अंदर डिस्कवर करी गई थी। तो ये हुआ एनारोब्स के बारे में और एनारोब फोटोसिंथेटिक। अब नॉन फोटोसिंथेटिक एनारोब भी तो होते हैं।
जो नॉन फोटोसिंथेटिक एनएरोब हैं उनके अंदर एक एग्जांपल है क्लोस्ट्रीडियम, क्लोस्ट्रीडियम। एक एग्जाम है मिथेनोकोकस, आर्की बैक्टीरिया है भाई ये मिथेनोकोकस। तो ये हुआ हमारे पास में एनएरोब्स के बारे में। नेक्स्ट, कुछ फंजाई हैं जो Biological nitrogen fixation कर सकते हैं, जैसे एक है यीस्ट। भगवान ने इन फंजाई को छोड़कर किसी भी यूकैरियोट को nitrogenase enzyme नहीं दिया है। यीस्ट है, एक एग्जांपल है रोडोटोरुला, एक एग्जाम है पुलुलेरिया, एक एग्जांपल है उल्लुलेरिया। तो ये है फंजाई जो कि नाइट्रोजन फिक्स कर सकते हैं। In the next category we are going to take blue green algae, BGA, cyanobacteria, blue green algae. अब यहां आपको थोड़ी सी चीज पे ध्यान देना पड़ेगा, and the fact is that कि जो नोस्टोक है एंड एनाबीना, ये दोनों के दोनों हैं free living as well as symbiotic, free living and symbiotic दोनों है ये। Next Calothrix, next Scytonema, Scytonema, next is Cylindrospermum. ये हो गए हमारे पास में ब्लू ग्रीन एल्गी, वो वाले जो कि नाइट्रोजन फिक्स करते हैं। तो इतनी कैटेगरी में हमारे पास में है फ्री लिविंग वाले। अब हम बात करते हैं symbiotic nitrogen fixation की। symbiotic nitrogen fixation के अंदर हमें क्या देखना है, एक तो होना चाहिए वहां पर सिम्बायोंट बैक्टीरिया, दूसरा होना चाहिए होस्ट प्लांट। तो हमारे पास एक लिस्ट बनने वाली है, एक तरफ हम लिखेंगे होस्ट और दूसरी तरफ हम लिखेंगे सिम्बायोंट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, एक लिस्ट बनाएंगे।
सो, सबसे पहले जब होस्ट प्लांट और सिम्बायोंट की बात आती है NITROGEN FIXATION के लिए, तो सबके दिमाग में जो नाम आता है वो होता है लेग्यूम्स का। अब मैं आपको बता दूं कि लेग्यूम्स जो होते हैं वो प्लांट का एक ग्रुप है जिनमें फलियां लगती हैं, जैसे मटर हो गई, सेम की फली हो गई, ये लेग्यूम फैमिली के हैं, लेग्यूमिनोसी फैमिली के हैं। तो जो लोग बॉटनी के नहीं हैं, एक बार इतना ध्यान में रखें कि जिनके अंदर फलियां लगती हैं वो प्लांट्स लेग्यूम प्लांट्स होते हैं। लेग्यूम्स के साथ में जो बैक्टीरिया है वो है राइजोबियम। और मैं आपको एक चीज बता दूं कि राइजोबियम बहुत ज्यादा स्पेसिफिक है। ये मत सोचना कि एक ही राइजोबियम सबके साथ में फिक्सेशन कर सकता है, सिम्बायोसिस कर सकता है, नहीं, अलग-अलग लेग्यूम प्लांट्स के लिए अलग-अलग राइजोबियम होते हैं। एक बहुत इंटरेस्टिंग केस है, एक प्लांट है Parasponia. Parasponia Parasponia non legume plant है, और ये नॉन लेग्यूम प्लांट के साथ में जो बैक्टीरिया काम कर रहा है उसका नाम है ब्रेडी राइजोबियम। यानी कि राइजोबियम की एक स्पीसीज है जो नॉन लेग्यूम के साथ में भी काम कर सकती है। ये इंपॉर्टेंट हुआ, नॉन लेग्यूम के साथ में राइजोबियम एसोसिएटेड है। देन तीसरा, कुछ ट्रीज हैं, एल्डर, एक ट्री का नाम है मायरिका, एक ट्री का नाम है एलनस, एक है कैजुरीना। ये सारे के सारे ट्रीज हैं। इन ट्रीज के साथ में एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है फ्रैंकिया, फ्रैंकिया बैक्टीरिया, ये सिम्बायोसिस करता है। अभी फ्रैंकिया के बारे में मैं आपको और बातें बताऊंगा। ये न्यूट्रल सॉइल के अंदर रहता है, न्यूट्रल सॉइल में रहता है। नेक्स्ट फोर्थ कैटेगरी में आता है हमारे पास में सिनोथस डेट्सिका, सिनोथस एंड डेट्सिका, ये दो हमारे पास में प्लांट्स हैं, इनके साथ में भी फ्रैंकिया रहता है, फ्रैंकिया। देन उसके बाद फटाफट आप ये नाम लिख लीजिए। नेक्स्ट है शुगर केन, शुगर केन के साथ में है एसिटोबैक्टर, एजोला, एजोला के साथ है एनाबिना, एंथोसिरोस, इसके साथ है नॉस्टोक, साइकस रूट, एनाबिना, सोयाबीन, इसके साथ में है ब्रेडिराइजोबियम जैपोनिकम। ब्रेडिराइजोबियम की ये स्पीसीज इसके साथ में है। एक इसके साथ में सीनोराइजोबियम भी होता है, सीनोराइजोबियम फ्रेडी, ये इसके साथ में होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास में है गुनेरा। गुनेरा के साथ में नोस्टोक होता है, एंजियोस्पर्म प्लांट है ये गुनेरा। एक है मिसकैंथस, इसके साथ में एजोस्पाइरिलम है। अब आपको जान के हैरानी होगी कि एजोस्पाइरिलम का नाम हमने यहां पर भी लिख रखा है, ये रहा एजोस्पाइरिलम भी आपके सामने देखिए, free living भी है और सिम्बायोटिक भी है, दोनों तरीके से काम कर रहा है, तो इनका आप विशेष ध्यान रखें। Then next alfalfa, Medicago sativa, alfalfa, Medicago sativa, इसके साथ में है सिनोराइजोबियम, सिनोराइजोबियम मेलीलोटी, सिनोराइजोबियम मेलिलोटी। फिर एक है सेसबेनिया। सेसबेनिया एक्वेटिक प्लांट है, एक्वेटिक, इसके साथ में है एजोराइजोबियम। एक है एसिनोमीन, इसके साथ है ब्रेडिराइजोबियम। तो देखिए इसके अंदर कुछ समझाने वाली तो बात है नहीं, यहां तो बस लिस्ट है और इस लिस्ट को याद करना है, रटना है, इसमें से सवाल आते हैं एग्जाम के अंदर। अब हम बात करते हैं स्पेशल कुछ पॉइंट्स के बारे में। जैसे ये जो फ्रैंकिया बैक्टीरिया है ना, फ्रैंकिया, ये बैक्टीरिया की एक क्लास होती है एक्टिनोमाइसीट्स।
एक्टिनोमाइसीट्स उस क्लास से बिलोंग करता है। फंजाई की जो क्लास है वो है एस्कोमाइसीट्स, ये एक्टिनोमाइसीट्स है। फ्रेंकिया बैक्टीरिया एक्टिनोमाइसीट क्लास का मेंबर है, इसलिए फ्रेंकिया बैक्टीरिया जब एसोसिएशन करता है एल्डर, एलनस, माइरिका, कैजुरिना इनके साथ में, तो उस एसोसिएशन को कहते हैं एक्टिनोराइजल एसोसिएशन। एक्टिनोराइजल एसोसिएशन क्या कहेंगे इसको? Actinorhizal association. ऐसे प्लांट्स को एक्टिनोराइजल प्लांट्स कहते हैं जिनके साथ में ये प्रेजेंट होगा। तो आप एक लाइन लिखें, लिखिए Frankia belongs to actinomycetes, so its association is known as actinorhizal association. The plant is known as actinorhizal plant. ठीक है, नेक्स्ट, ग्रासेज होती है ना, ये भी सिम्बायोसिस करती है, बट ये नोड्यूल नहीं बनाती। लिखो, grasses also do symbiosis but they do not form nodule. Grasses also do symbiosis but they do not form nodule. वो नोड्यूल फॉर्म नहीं करती हैं। ठीक, अब हम बात करते हैं राइजोबियम बैक्टीरिया के कुछ करेक्टर्स की, क्योंकि हमको आगे राइजोबियम के साथ ही बढ़ना है, यही हमारे आ, काम का है, इसी को पढ़ना है अपने को। राइजोबियम बैक्टीरिया की मैं बात करूं on the basis of gram positive and gram negative के बेसिस पे, तो ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है, इट इज ग्राम नेगेटिव। अगर मैं राइजोबियम बैक्टीरिया की बात करूं कि ये एरोबिक है कि एनएरोबिक है, तो ये एरोबिक है, यानी इसको अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी चलाने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत है, ये एरोबिक होता है। देन उसके बाद यदि मैं बात करूं इसके मोड ऑफ न्यूट्रिशन की, तो ये सेप्रोफिटिक होता है। सेप्रोफिटिक, ये नाइट्रोजन सॉरी अपना फूड है वो डेड ऑर्गेनिक मैटर से ले लेता है, ये सेप्रोफिटिक होता है। देन इसको जरूरत नहीं है सिम्बायोसिस की, ये तो प्लांट इससे रिक्वेस्ट करता है, इसलिए ये सिम्बायोसिस करता है, तो ये फैकल्टेटिव सिम्बायोंट कहलाता है। समझ में आया? इसको जरूरत नहीं है, प्लांट को जरूरत है, तो ये फैकल्टेटिव सिम्बायोंट हो गया। फिर उसके बाद ये होस्ट स्पेसिफिक होता है, होस्ट स्पेसिफिक यानी एक पर्टिकुलर होस्ट के साथ में एक पर्टिकुलर राइजोबियम की स्पीसीज होगी। तो ये हुआ हमारे पास राइजोबियम बैक्टीरिया के बारे में। अब हम डिस्कस करते हैं nitrogenase enzyme कॉम्प्लेक्स के बारे में। The nitrogenase enzyme complex, नाम से समझ में आना चाहिए कि nitrogenase enzyme कॉम्प्लेक्स एक कॉम्प्लेक्स है, बहुत सारी सब यूनिट से मिलके बना है। हम एक एक सब यूनिट के बारे में सब बातें करेंगे। सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि nitrogenase enzyme कॉम्प्लेक्स तभी बनेगा जब एक्चुअली NITROGEN FIXATION की जरूरत होगी, क्योंकि ये ऑक्सीजन को लेकर के सेंसिटिव है। बिना बात के पहले बन गया और बैक्टीरिया अपनी ऑक्सीजन के साथ मेटाबॉलिक एक्टिविटी कर रहा है तो ये तो खराब हो जाएगा ना। क्या फायदा ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन कराने का, इतनी सारी एनर्जी देने का। इसलिए इसकी जरूरत होती है तभी इसे बनाया जाता है, वरना तो इसे नहीं बनाया जाता। इसको बनाने वाले जो जीन्स हैं उन्हें कहते हैं निफ जीन्स। निफ का मतलब होता है nitrogen fixation genes, nif genes वो बनाते हैं इसको। पहली लाइन लिखिए, this enzyme is encoded by, this enzyme is encoded by nif genes which are not under constitutive expression. Constitutive expression. Constitutive expression का मतलब होता है लगातार उनका एक्सप्रेशन हो रहा है जीन का, यानी जिनका रेगुलेशन नहीं होता है। जैसे राइबोसोम बनाने वाले जो आर आर एन ए के जीन्स होते हैं उनका कभी रेगुलेशन नहीं होता। They are also known as housekeeping gene. पर ये जो निफ जीन है वो हाउसकीपिंग नहीं है। निफ जीन क्या है? निफ जीन कॉन्स्टिट्यूटिव एक्सप्रेशन नहीं होता इसका। Next point, nitrogenase is a complex metal containing, nitrogenase is a complex metal containing enzyme. Metal इसमें मोलिब्डेनम पाया जाता है, आयरन इसमें होता है, metal containing enzyme. There are three types of nitrogenase enzyme, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ गया। एक होता है मोलिब्डेनम नाइट्रोजिनेज, जिसमें मोलिब्डेनम होता है। ये है मोस्ट कॉमन, ये मोस्ट कॉमन होता है। देन उसके बाद में दूसरा होता है वेनेडियम नाइट्रोजिनेज, और तीसरा नाइट्रोजिनेज होता है वो होता है आयरन नाइट्रोजिनेज। तो ये तीन टाइप के nitrogenase enzyme प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट एक लाइन लिखिए, फिर मैं आपको समझाता हूं। Nitro, nitrogenase enzyme is made up of two components. Nitrogenase enzyme is made up of two components. पहले कंपोनेंट को बोलते हैं लार्ज कंपोनेंट। ध्यान से सुनिएगा, मैं सब यूनिट नहीं बोल रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि ये दो सब यूनिट का मिलके बनता है, ये दो कंपोनेंट का मिलके बनता है। पहले का नाम है लार्ज कंपोनेंट, दूसरे का नाम है स्मॉल कंपोनेंट। अब मैं आपको ये बताता हूं कि लार्ज एंड स्मॉल कंपोनेंट से इनका क्या मतलब है। लार्ज कंपोनेंट है उसमें चार पॉलीपेप्टाइड होती है, यानी वो टेट्रामर है। स्मॉल कंपोनेंट है उसमें दो ही पॉलीपेप्टाइड है, यानी वो डायामर है। तो ये लार्ज एंड स्मॉल का कॉन्सेप्ट हुआ। अब उसके बाद ये जो लार्ज कंपोनेंट होता है, इस लार्ज कंपोनेंट के अंदर चार टोटल सब यूनिट्स होती हैं, और ये जो चार सब यूनिट्स हैं, चार पॉलीपेप्टाइड्स हैं, इनमें से एक होती है अल्फा चेन, एक होती है बीटा चेन, फिर एक होती है बीटा चेन, फिर एक होती है alpha chain, alpha beta alpha beta. जबकि ये जो स्मॉल कंपोनेंट है, इस स्मॉल कंपोनेंट में दो सब यूनिट्स होती हैं। जस्ट ए मिनट, ये स्मॉल कंपोनेंट है, इस स्मॉल कंपोनेंट के पास में दो सब यूनिट्स हैं, इनका नाम है गामा गामा, दोनों गामा है। तो यहां से मुझे एक बात तो यह समझ में आई कि जो लार्ज कंपोनेंट है वो होता है हेट्रो टेट्रामर, और जो स्मॉल है वो होता है होमो डायामर, ये होमोडायामर है और ये हेट्रोटेट्रामर है। अभी अपन लार्ज कंपोनेंट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें करते हैं। लार्ज कंपोनेंट के अंदर सभी के पास, मतलब ये प्रोटीन की चेन्स है, सभी के पास में चार इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं। मैं अभी इनके नाम बताऊंगा आपको। ये प्रोटीन की चेन है और प्रोटीन की चेन के अंदर चार इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। पहले कंपोनेंट का नाम है मोलिब्डेनम। मोलिब्डेनम, मोलिब्डेनम के बाद में एक कंपोनेंट उसका नाम है आर, इसको आर लिखते हैं। ये है होमोसिट्रेट, ये होमोसिट्रेट है। ये जो आर या होमोसिट्रेट है वो बाइंड करता है, बाइंड्स मोलिब्डेनम, मोलिब्डेनम के साथ बाइंड करता है ये। तीसरा कंपोनेंट है उसका नाम है आयरन और चौथा है सल्फर। तो ये चार होते हैं इसके पास में, मोलिब्डेनम, आयरन, सल्फर और आर होमोसिट्रेट। लार्ज कंपोनेंट चार पॉलीपेप्टाइड चेन का बना है, दो अल्फा दो बीटा। अभी और एक चीज बाकी रह गई, ये जो अल्फा बीटा अल्फा बीटा है ये एक प्रोटीनियस स्ट्रक्चर से जुड़ी हुई रहती है। इसका नाम है पी क्लस्टर, जिससे ये जुड़ी हुई है उसका नाम है पी क्लस्टर। ये मैंने जितने भी बनाए ये सारे पी क्लस्टर हैं, पी क्लस्टर। तो ये हुआ हमारे पास में लार्ज कंपोनेंट के बारे में पूरी जानकारी। अभी और बातें करते हैं इसके बारे में। ये जो लार्ज कंपोनेंट है वो हेट्रोटेट्रामर है आपके सामने, इसे बोलते हैं एमओएफई प्रोटीन। इसी का दूसरा नाम है एमओएफई प्रोटीन। इसी का एक और नाम है, इसे कहते हैं डाई नाइट्रोजिनेज, यानी ये जो डाई नाइट्रोजन है N2 उसको तोड़ता है, इसे कहते हैं डाई नाइट्रोजिनेज। इसका नाम है डाई नाइट्रोजिनेज। इसको बोलते हैं कंपोनेंट वन, कंपोनेंट वन। तो ये सब इसी के नाम है। अब एक बार होमोडायमर पे आते हैं, स्मॉल कंपोनेंट पे आते हैं। स्मॉल कंपोनेंट के पास में दो गामा सब यूनिट होती है और ये दोनों गामा सब यूनिट एक कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़ी होती है।
कोवेलेंट बॉन्ड से ये जुड़ी हुई होती है, होमोडायमर है ये। इसके अंदर आपको दो कंपोनेंट देखने को मिलते हैं प्रत्येक प्रोटीन की चेन के साथ, एक तो होता है आयरन, एक होता है सल्फर। इसमें मोलिब्डेनम नहीं होता, मोलिब्डेनम इसमें नहीं होता। अब ये जो होमोडायमर होता है, ये होमोडायमर इसको बोलते हैं आयरन प्रोटीन, ये आयरन प्रोटीन भी कहलाता है। साथ ही साथ इसको बोलते हैं डाई नाइट्रोजन रिडक्टेज, इसका नाम है डाई नाइट्रोजन रिडक्टेज, लिख लीजिए डाई नाइट्रोजन रिडक्टेज। इसको बोलते हैं कंपोनेंट टू, वो कंपोनेंट वन है, इसको बोलते हैं कंपोनेंट टू। अब ये तो हो गया हमारे पास में इन दोनों के बारे में कि भाई इनका क्या-क्या स्ट्रक्चर है, क्या इनके नाम है। अभी इनके रोल्स की बात करते हैं अपन। रोल्स की बात करेंगे तो देखो इसका नाम है डाई नाइट्रोजिनेज, यानी कि ये डाई नाइट्रोजन को तोड़ता है, तो इसके पास में नाइट्रोजन बाइंडिंग साइट होती है, नाइट्रोजन बाइंडिंग साइट प्रेजेंट, इसके पास नाइट्रोजन बाइंडिंग साइट होती है। ये नाइट्रोजन को तोड़ने का काम करता है, ठीक है, it breaks nitrogen, actually nitrogen को यही तोड़ता है। इसके पास में चार पी क्लस्टर होते हैं, four P clusters are present, four P clusters present. These P clusters also have iron sulphur, इनके पास भी आयरन सल्फर होता है। ये जो लार्ज कंपोनेंट है ये एक्सेप्ट करता है इलेक्ट्रॉन्स, लिखिए आप accepts electron from small components, small component से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है। Very very important, oxygen sensitive होता है, ये ऑक्सीजन सेंसिटिव होता है। और इंपॉर्टेंट, ये अमोनियम आयन से भी सेंसिटिव है, ammonium ion sensitive, ammonium ion sensitive. इसमें अल्फा बीटा दो चेन होती है ना, अल्फा चेन को निफ डी जीन बनाता है और बीटा चेन को निफ के जीन बनाता है। निफ डी निफ के लिखो, encoded by nif D and nif K gene, nif D and nif K gene, ये दोनों बनाते हैं इसको। नेक्स्ट पॉइंट, अब इधर बात करते हैं अपन स्मॉल कंपोनेंट की। स्मॉल कंपोनेंट है, इसके पास में इलेक्ट्रॉन डोनर बाइंडिंग साइट होती है, इलेक्ट्रॉन डोनर बाइंडिंग साइट, इसके पास इलेक्ट्रॉन डोनर बाइंडिंग साइट होती है, इलेक्ट्रॉन डोनर इससे बाइंड होता है। इसके पास में मैग्नीशियम एटीपी बाइंडिंग साइट भी होती है और इसको हाइड्रोलाइज करने की साइट भी होती है। ये सब समझ में आ जाएगा आपको। लिखो magnesium ATP binding and hydrolysing site present, hydrolysing site present. ATP bind भी होता है, हाइड्रोलाइज भी होता है। Then each gamma subunit binds with one ATP. एक गामा है वो एक एटीपी के साथ बाइंड होती है। अब जैसे ये ऑक्सीजन को लेके सेंसिटिव था, वैसे ही हम बात करते हैं, it is also oxygen sensitive. जो छोटा कंपोनेंट है वो भी ऑक्सीजन सेंसिटिव है। देन उसके बाद में अमोनियम आयन का कोई इफेक्ट नहीं है, no effect of ammonium ion. इसका छोटे सब यूनिट, छोटे कंपोनेंट पे अमोनियम आयन का कोई इफेक्ट नहीं होता। और छोटे जो कंपोनेंट है, स्मॉल कंपोनेंट, उसमें तो खाली गामा सब यूनिट है ना, इसको निफ एच बनाता है, एनकोडेड बाय निफ एच। तो ये हुआ हमारे पास में इस एंजाइम के बारे में पूरी बातें। दो कंपोनेंट्स होते हैं, लार्ज एंड स्मॉल। लार्ज के अंदर चार पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, दो अल्फा दो बीटा। ये ऐसे पी क्लस्टर से जुड़ी होती है। पी क्लस्टर में आयरन सल्फर होता है। प्रत्येक अल्फा प्रत्येक बीटा के पास एक मॉलिब्डेनम, मॉलिब्डेनम से जुड़ा हुआ होमोसिट्रेट, आयरन एंड सल्फर होता है। स्मॉल कंपोनेंट के पास में दो पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, गामा चेन, दोनों गामा चेन है, उसके साथ में आयरन एंड सल्फर होता है, दोनों गामा चेन कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़ी होती है। लार्ज कंपोनेंट हेटेरोटेट्रामर कहलाता है, स्मॉल कंपोनेंट है वो होमोडायमर कहलाता है।
लार्ज कंपोनेंट को एमओएफई प्रोटीन कहते हैं, स्मॉल कंपोनेंट को एफई प्रोटीन कहते हैं। लार्ज कंपोनेंट को डाई नाइट्रोजिनेज कहते हैं क्योंकि ये डाई नाइट्रोजन को तोड़ता है। इसको डाई नाइट्रोजन रिडक्टेज कहते हैं क्योंकि ये खाली रिड्यूस करने का काम करता है। एक्चुअली में तोड़ता कौन है? Large component. इसको कंपोनेंट वन, कंपोनेंट टू बोलेंगे, वो कोई बड़ी बात नहीं है। देन लार्ज कंपोनेंट के पास में नाइट्रोजन बाइंडिंग साइट होती है और इसको तोड़ता है ये। स्मॉल कंपोनेंट के पास इलेक्ट्रॉन डोनर बाइंडिंग साइट होती है और magnesium ATP binding and hydrolysing site होती है। लार्ज कंपोनेंट के पास पी क्लस्टर है, इसके पास नहीं है। लार्ज कंपोनेंट एक्सेप्ट करता है इलेक्ट्रॉन फ्रॉम स्मॉल कंपोनेंट और स्मॉल कंपोनेंट इलेक्ट्रॉन डोनर से एक्सेप्ट करता है। देन उसके बाद में हर एक गामा सब यूनिट एक एटीपी के साथ बाइंड करती है। देन उसके बाद में दोनों के दोनों ऑक्सीजन सेंसिटिव है। Large component ammonium ion sensitive भी है, लेकिन ये अमोनियम आयन से सेंसिटिव नहीं है। लार्ज कंपोनेंट की alpha protein chain D gene बनाता है और बीटा प्रोटीन चेन के जीन बनाता है और ये एच जीन बनाता है। अब बताता हूं इनके काम करने का तरीका, उससे पहले एक लाइन समझो, लिखो। ये जो दो कंपोनेंट है स्मॉल एंड लार्ज, ये दोनों कंपोनेंट तभी काम करेंगे जब दोनों साथ में होंगे। ना तो अकेला लार्ज कंपोनेंट नाइट्रोजन को तोड़ सकता है, ना अकेला स्मॉल कंपोनेंट रिडक्शन कर सकता है। इसलिए both will work only when they are present together. लिखो एक लाइन, लिखो both components will work, both components will work only when present together, only when present together. दोनों कंपोनेंट तभी काम करते हैं जब दोनों एक साथ प्रेजेंट होते हैं। अब इनका मैं एक ओवरऑल आपको फ्लो चार्ट जैसा बताता हूं कि कैसे आखिर ये काम करते हैं। This is the small subunit, let's say ये स्मॉल सब यूनिट है एंड लेट्स से कि ये लार्ज सब यूनिट है। दो सब यूनिट्स हैं यहां पर, स्मॉल एंड लार्ज। साइज से पता चल रहा है स्मॉल है और दूसरी लार्ज है। फर्स्ट ऑफ ऑल एट फेरेडॉक्सिन जो रिड्यूस्ड है ये आते हैं और ये अपने इलेक्ट्रॉन्स दे देंगे, तो ये एट फेरेडॉक्सिन ऑक्सीडाइज हो जाएंगे और यहां पर आठ इलेक्ट्रॉन्स काम में आएंगे। मैं इनकी प्रॉपर मैकेनिज्म बाद में बताऊंगा, अभी आप इतना समझें। आठ इलेक्ट्रॉन्स काम आएंगे। ये आठ इलेक्ट्रॉन्स के साथ सोलह मैग्नीशियम एटीपी एक्सेप्ट की जाती है और तोड़ करके उनको 16 एडीपी, मैग्नीशियम एडीपी में बदल दिया जाता है। एडीपी। इतना काम हो गया हमारे पास में स्मॉल कंपोनेंट का। अब ये जो 8 इलेक्ट्रॉन्स हैं वो पास कर दिए जाते हैं लार्ज कंपोनेंट को। लार्ज कंपोनेंट बाहर से 8 प्रोटॉन भी लेता है, ये बाहर से एक नाइट्रोजन गैस भी लेता है और बदले में ये इन सबको मिक्सअप करके बाहर क्या निकालता है, 2 अमोनिया गैस, 2 अमोनिया गैस। ये बाहर क्या निकाल रहा है, एक हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस को भी ये बाहर निकालेगा। So energetically it is very expensive. ये तरीका होता है लार्ज एंड स्मॉल कंपोनेंट के एक साथ काम करने का। सो, चलिए अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज। इसकी जो रियल मैकेनिज्म है वो रियल मैकेनिज्म समझेंगे अपन। यहां ओवरऑल प्रोसेस क्या हो रही है, यहां ओवरऑल प्रोसेस ये हो रही है कि एक नाइट्रोजन गैस का मॉलिक्यूल, 8 प्रोटॉन, 8 इलेक्ट्रॉन, 16 एटीपी और एंजाइम है नाइट्रोजिनेज, एंजाइम का नाम है नाइट्रोजिनेज, और यहां पर बन गए 2 अमोनिया गैस और एक हाइड्रोजन गैस। ठीक है, 16 एडीपी भी है तो उसको छोड़ो एक बार। ये हुआ ना इसमें, बट एक्चुअली ऐसे होता नहीं है। ये रिएक्शन बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड रिएक्शन है। एक रिड्यूस्ड फेरेडॉक्सिन के पास, जो हमने यहां लिखा देखो, ये एक रिड्यूस्ड फेरेडॉक्सिन के पास 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो यहां पर तो 16 इलेक्ट्रॉन्स है ना, पर आगे तो पास 8 ही हो रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो आगे वाला कंपोनेंट, स्मॉल कंपोनेंट, इलेक्ट्रॉन लेने वाला कंपोनेंट एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है एट ए टाइम, ये खाली एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है। तो अब ये रिएक्शन 8 बार कैसे चलती है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, ध्यान से समझना चीज को। हमारे पास एक स्मॉल कंपोनेंट है आयरन प्रोटीन, जिसको बोलते हैं आयरन प्रोटीन।
स्मॉल कंपोनेंट ये एक बार में केवल एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है, आगे भी एक ही पास कर सकता है, और हर इलेक्ट्रॉन के साथ ये दो एटीपी को तोड़ता है। तो आप एक लाइन लिखो, फिर मैं आपको एक्सप्लेन कर पाऊंगा। लिखो द आयरन प्रोटीन, ब्रैकेट में लिखना small component, the iron protein small component can only transfer one electron at a time to the large component, to the large component. For each electron transfer, two ATP are hydrolyzed, two ATP are hydrolyzed. ठीक है। So complete reduction of one nitrogen, so complete reduction of one nitrogen require, require that small component associate and dissociate for at least eight times, for eight times. अब मैं समझाता हूं आपको। देखो ये है हमारे पास में लार्ज कंपोनेंट, ये लार्ज कंपोनेंट क्लियर हुआ, और हमारे पास में ये रहा स्मॉल कंपोनेंट। ध्यान से समझना अब इस बात को, स्मॉल कंपोनेंट, इस स्मॉल कंपोनेंट को फेरेडॉक्सिन, जिसके पास में दो इलेक्ट्रॉन है, ये रिड्यूस्ड फेरेडॉक्सिन है, ये अपने इलेक्ट्रॉन दे देता है एक इलेक्ट्रॉन, और ये फेरेडॉक्सिन बन जाता है ऑक्सीडाइज्ड। ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन दे पाता है क्योंकि एक ही ले सकता है, आगे एक ही ट्रांसफर कर सकता है। अब ये स्मॉल कंपोनेंट आता है और ये स्मॉल कंपोनेंट आकर के इस लार्ज कंपोनेंट से टकराता है, इसको टक्कर मारता है, ऐसे इसको टक्कर मारेगा। टक्कर मारने से इसका जो एक इलेक्ट्रॉन है वो यहां पे पास हो जाता है, एक इलेक्ट्रॉन पास हो गया। और एक इलेक्ट्रॉन पास होने के बाद में ये जो स्मॉल कंपोनेंट है ये वापस से टक्कर मार के निकल जाता है। जैसे एक छोटी बॉल है और वो बड़ी बॉल के ऊपर टिप्पा खाती है, पता है ना टिप्पा कैसे खाते हैं, खेला होगा क्रिकेट। एक छोटी बॉल बड़ी बॉल पे टिप्पा खाती है और अपना इलेक्ट्रॉन बड़ी बॉल को देके वापस निकल जाती है। ये हुआ यहां पर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करने का तरीका, एक बार में एक इलेक्ट्रॉन। और यही चीज जब आठ बार चलेगी, तो आठ बार टप्पे खाएँगे और आठ इलेक्ट्रॉन आगे पास करेंगे। आठ टाइम इलेक्ट्रॉन एसोसिएशन, सॉरी, आठ time small component association and dissociation होता है विथ लार्ज कंपोनेंट। यह है एक्चुअल मैकेनिज्म, आठ बार। अब इसको रिप्रेजेंट देखो कैसे किया जाता है। रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है, क्या तरीका है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए, ये स्मॉल कंपोनेंट है और ये लार्ज कंपोनेंट है। Large component, small component, small component के पास में रिड्यूस्ड फेरेडॉक्सिन आते हैं और अपने इलेक्ट्रॉन्स देकर के ऑक्सीडाइज्ड फेरेडॉक्सिन बन जाते हैं। ठीक है, हर एक इलेक्ट्रॉन के बदले जो दो गामा सब यूनिट है वो एक एक magnesium ATP, magnesium ATP hydrolyse करती हैं। ठीक है, अब उसके बाद एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं मैं आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये जो लार्ज कंपोनेंट है, ये लार्ज कंपोनेंट अपनी ग्राउंड स्टेट में होता है, मतलब ये नॉर्मल अपनी ग्राउंड स्टेट में होता है। इसकी ग्राउंड स्टेट को बोलते हैं ई जीरो, ग्राउंड स्टेट को बोलेंगे ई जीरो। एक इलेक्ट्रॉन आएगा और एक इलेक्ट्रॉन ई जीरो को मिलेगा तो ये अपनी एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा और इसकी एक्साइटेड स्टेट का नाम रख देंगे ई वन। ई वन। एक टप्पा खाया, एक टप्पे में एक इलेक्ट्रॉन पास किया और एक इलेक्ट्रॉन पास किया तो ये एंजाइम अपनी ई जीरो से ई वन स्टेट में चला गया। अब वापस से दूसरा टप्पा खाने का टाइम आया और दूसरा टप्पा खाएँगे तो ये ई वन स्टेट कन्वर्ट हो जाएगी फर्दर ई टू स्टेट में। एक इलेक्ट्रॉन पास हो गया। अब यही चीज आठ बार करनी है तो ये ई थ्री हो गया, ई थ्री हो जाएगा ये, फिर यहां ई फोर आ जाएगा, फिर यहां ई फाइव आ जाएगा, ई सिक्स आ जाएगा, ई सेवन आ जाएगा, ई एट आ जाएगा।
फिर एक इलेक्ट्रॉन पास होगा और ये अपनी ई थ्री स्टेट में आएगा। फिर एक इलेक्ट्रॉन पास होगा, ये अपनी ई फोर स्टेट में आएगा। एक और इलेक्ट्रॉन पास होगा, ई फाइव स्टेट में आएगा। एक और इलेक्ट्रॉन पास होगा, ई सिक्स स्टेट में आएगा। एक और इलेक्ट्रॉन पास होगा, ई सेवन स्टेट में आएगा। एक और इलेक्ट्रॉन पास होगा, ई एट स्टेट में आएगा। तो ये इसकी स्टेट बदल रही हैं और अभी तो बहुत सारी बातें बातें करनी बाकी हैं, ठीक है। अब आपको मैं ये बताऊं कि मेनली जो E3 to E4 conversion है, इस स्टेप के अंदर नाइट्रोजन गैस एंटर होती है और E5 and E6 में दो अमोनिया निकल जाती है, दो अमोनिया निकल जाती है। इसके अलावा जो हाइड्रोजन गैस है वो तो E2 और E3 step में निकलती है, यानी हाइड्रोजन तो पहले ही निकल जाती है। ये तो हुई आठ इलेक्ट्रॉन की बात। इन्हीं स्टेप्स में आठ प्रोटॉन भी चल रहे हैं। तो ये जो जितने भी मैंने बनाए हैं, यहां आठ इलेक्ट्रॉन और आठ प्रोटॉन दोनों चल रहे हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन एक एक प्रोटॉन यहां चल रहा होता है। फिर उसके बाद यदि हम और केमिकल रिएक्शंस की बात करें तो ये जो एंजाइम कॉम्प्लेक्स है, ये और भी कई nitrogenase enzyme कॉम्प्लेक्स और कई रिएक्शंस परफॉर्म करता है। जैसे E1 से E2 conversion के दौरान ये इथीन लेता है, C2H2, ethene, ethene लेता है और इथाइन इसको प्रोनाउंस करेंगे, इथाइन लेता है। और फोर टू फाइव के दौरान, फोर टू फाइव के दौरान ये इथीन निकालता है, इथीन निकालता है। ये भी इसी की रिएक्शन है। अब आप सोचो कि छोटी बॉल है, वो बड़ी बॉल के ऊपर जाके टकराएगी, एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन पास कर देगी। एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन पास करने के बाद आठ बार ऐसा होगा, तब जाकर के ये कंप्लीट रिएक्शन चलेगी। एक, सॉरी यहां पे मैंने थोड़ा सा गड़बड़ किया, एक अमोनिया निकलती है E5 से E6 के दौरान और एक अमोनिया निकलती है E7 से E8 conversion के दौरान। तो ये दो अमोनिया ऐसे निकलती है भाई, वो पिछले वाला थोड़ा इसको सही करिएगा, ये सही तरीका है इस एंजाइम के काम करने का, ठीक है। तो आ, ये हुआ हमारे पास में। एक और एक लाइन लिखिए इसके नीचे, लिखिए The hydrogen is produced without the binding of nitrogen. Nitrogen तो बाद में आ रही है, हाइड्रोजन तो पहले निकल गई। The hydrogen is produced without the bounding of, without the binding of nitrogen. एक और लाइन लिखिए, formation of molecular hydrogen is an obligatory step in enzymatic nitrogen fixation. तो ये हुआ हमारे पास में NITROGEN FIXATION का तरीका। बाकी बातें आगे की क्लास में करेंगे, आज के लिए इतना ही। Thank you.